Good morning all of you welcome you all student in our Ascent online class. आज की हमारी क्लास है क्लास सेकंड के लिए और आज का हमारा सब्जेक्ट है जीके। तो बच्चों, आप अपनी जीके की बुक निकालो। बच्चों, हमने पिछली क्लास में चैप्टर ये राइम टाइम पढ़ा था, जिसमें सारी राइम नर्सरी क्लास की राइम थी। वो हमने बहुत अच्छी तरीके से सारी राइम है जो मैंने आपको बताई थी। आज अपन चैप्टर पढ़ेंगे ट्वेंटी एट पेज नंबर पे। चैप्टर एटीन है एम वर्ड यानी एम नाम के अक्षर हैं, एम शब्द के अक्षर हैं। तो जो जो यहाँ पे एम एक लेटर के अक्षर जो जितने भी स्पेलिंग हैं एम नाम से जो एम से शुरू होती हैं उसके बारे में यहाँ पे बताया हुआ है। तो शुरू करते हैं। Each of the words to be written in blank boxes starts with the letters M. Fill in the empty boxes with the help of given help box. रिक्त स्थानों में लिखे जाने वाले प्रत्येक शब्द हेल्प बॉक्स की सहायता से आप एम अक्षर से शुरू होने वाले शब्द हैं तो आप एक हेल्प बॉक्स की सहायता से यहाँ पे कर सकते हैं। यहाँ पे नीचे कुछ क्लू लिखे हुए हैं, इनको पढ़ कर के और आप ऊपर वाले जो फिलअप्स हैं वो भर सकते हैं आसानी से। तो इसके लिए अपन को नीचे वाला पढ़ना पड़ेगा कि फर्स्ट लाइन में क्या लिखा हुआ है, तो उसके अकॉर्डिंग अपन को वहाँ पे एम से स्टार्ट होने वाली स्पेलिंग लिखनी है। तो फर्स्ट में है देखो, a fruit that is called the king of fruits, एक फल जिसे फलों का राजा कहा जाता है। तो फलों का राजा कौन होता है हम सबको पता है, फलों का राजा आम फलों का राजा है। देखो कितना ताज़ा है, ये वाली पोइम तो आपने सुनी होगी। तो आम को फलों का राजा कहते हैं और आम को इंग्लिश में मैंगो कहते हैं, जो एम से शुरू होती है स्पेलिंग। तो फर्स्ट का मैंगो है, तो यहाँ पे आपको मैंगो की स्पेलिंग लिखनी है, M A N G O, mango, mango means आम। अब सेकंड वाला ऑप्शन क्या है, a cordless instruments used to talk to other people, first other people, a cordless instrument use to talk to other people. इसका मतलब होता है ता, बिना तार वाला या तार रहित उपकरण जो अन्य लोगों से बात करने में मदद करता है, जिसे अपन बात करते हैं लोगों से, वो आपको पता है वो कौन सा उपकरण होता है, वह कौन सा मशीन होता है जिससे अपन बात कर सकते हैं लोगों से, जिसमें तार भी नहीं होता है, वो होता है मोबाइल। एम से स्टार्ट करना है तो मोबाइल।
तो मोबाइल की स्पेलिंग होती है M O B I L E mobile. तो सेकंड में आपको मोबाइल की स्पेलिंग लिखनी है। फिर तीसरा क्लू है, देखो पढ़ो तीसरा क्या है, first day of the week, यानी सप्ताह का पहला दिन। तो सप्ताह का पहला दिन कौन सा होता है, एम से शुरू होने वाला? मंडे। बहुत ही इजी है ये तो। तो मंडे की स्पेलिंग यहाँ पे लिखनी है नंबर थर्ड वाले बॉक्सेस में, M O N D A Y Monday. फिर फोर्थ का क्या ऑप्शन है पढ़ो, a representation of the surface of the earth और ऑफ ए पर्टिकुलर एरिया। इसमें ये बताया हुआ है, नहीं फोर्थ वाला ये वाला नहीं, ये तो फिफ्थ है। फोर्थ में है an animal that lives on tree, एक जानवर जो पेड़ पर रहता है। वह कौन है? एम से शुरू होने वाला जानवर जो पेड़ पर उछल कूद करता रहता है, एक डाली से दूसरी डाली पर कूदता रहता है, छलांगे लगाता है, वह कौन सा जानवर होता है? वह होता है मंकी। देखो डाली पकड़ी हुई है, हाथ में केला है, यह बंदर है और बंदर तो पता ही है उछल कूद करते हैं और मोस्टली बंदर पेड़ों पर ही रहते हैं। तो यहाँ पे आपको फोर्थ में मंकी की स्पेलिंग लिखनी है, M O N K E Y monkey. फिर फिफ्थ वाला option, a representation of the surface of the earth और ऑफ ए पर्टिकुलर एरिया, पृथ्वी या किसी भी विशेष क्षेत्र की सतह का प्रतिनिधित्व, वह क्या होता है? Map, M A P map, नक्शा होता है ना, तो मैप की स्पेलिंग लिखनी है। सिक्स्थ नंबर पे है a female employed in a domestic service. इसमें ये बताया हुआ है कि एक जो औरत होती है वह क्या करती है, घर में काम करने के लिए जाती हैं, घरेलू सेवा में कार्यरत महिला, घर घरेलू जो सेवा का कार्यरत होती हैं वो उसको क्या कहते हैं अपन, वह होती है maid servant, M A I D maid, S E R V A N T maid servant, जो घरेलू सेवा में कार्यरत होती हैं। एंड लास्ट है a long woollen cloth that is used to cover head and neck, एक ऐसा कपड़ा, वुलन का ऊनी कपड़ा जो क्या करता है, जो हमारे लंबे ऊनी कपड़े का उपयोग जो सिर और गर्दन को ढकने के लिए किया जाता है। सर्दियों में पहनते ही है, पता ही है, लंबा ऊनी कपड़ा होता है जिसे अपन मुँह भी ढक सकते हैं, सिर भी ढक सकते हैं, गर्दन को भी ढक सकते हैं, जिससे हमको सर्दी कम लगती है। उसको क्या कहते हैं? एम से शुरू होता है तो वह होता है मफलर। तो मफलर की स्पेलिंग आपको यहाँ पे लिखनी है, M U F F L E R, muffler. तो देखिए बच्चों कितना इजी था ये, तो ये आसानी से हो गया। ये क्लू जब पढ़ेंगे ढंग से तो पता चलेगा कि इस बॉक्सेस में क्या लिखने हैं। तो मैं एक बार वापस रिपीट करती हूँ। A fruit that is called the king of fruit, एक आम फलों का राजा होता है, एक फल है जो फलों का राजा होता है उसे क्या कहते हैं? Mango. A cordless instruments use to talk to other people, एक तार रहित उपकरण होता है जो अन्य लोगों से बात करवाता है, वह क्या होता है? Mobile, M O B I L E. तीसरा है first day of the week, सप्ताह का पहला दिन क्या होता है? Monday, M O N D A Y. Fourth है an animal that lives on tree, एक जानवर जो पेड़ पर रहता है वह क्या होता है? Monkey, M O N K E Y. A representation of the surface of the earth of a particular area, वह क्या होता है? Map, M A P map. Six, a female employed in domestic service, जो घरेलू सेवा के लिए कार्यरत महिला होती है उसको क्या कहते हैं? Maid servant, M A I D maid, S E R V A N T servant. Seventh में a long woollen cloth that is use to cover head and neck, एक लंबा ऊनी कपड़ा है जो सिर और गर्दन को ढकने के लिए प्रयोग में किया जाता है, वह क्या होता है? Muffler, M U F F L E R muffler. तो इस तरीके से ये एम वर्ड आपके ये वाला चैप्टर कंप्लीट होता है। बच्चों आप अपनी बुक में ये अच्छे ढंग से करना, नोटबुक में ये बॉक्सेस बनाना है और उसके नीचे क्लू भी लिखने पड़ेंगे ये सारे, तो आप ये काम पूरा कर लेना। और हर थर्सडे को हमारे स्कूल में सारे टीचर्स वगैरह आते हैं, तो आप अपनी नोटबुक, ऑल सब्जेक्ट की नोटबुक चेक करवा सकते हैं। ठीक है बच्चों, थैंक यू.